हेलो स्टुडेंट आज हमनों क्लास 10 का चैटर कोडिनेट जोमेटरी एक्सरसाइज 7.3 कोशी नमर आज हमनों 3 बनाएंगे कोशी नमर 3 क्या करें चलिए बो दिन से Find the area of the triangle formed by joining the midpoints of the sides of the triangle whose vertices are 0,-1, 2,1 and 0,3 Find the ratio of this area to the area of the given triangle देखिए हम लोगों क्या कहारा है, question पहले हाधिया हाद समझे, ठीक हम लोगों triangle दियागी ठीक है, एक triangle है ठीक है, एक triangle है, जिसका हम लोगो vertices दिया होगा, ठीक है मान लेकिए अ है ये B है और ये C है, A का कोडिनेट क्या हो जाएगा, 0,-1 ठीक है और B का coordinate हो जाएगा 2,1 और C का coordinate 0,3 ठीक है, हमनों क्या बोल रहा है इस triangle का midpoint ठीक है, जब हमनों midpoint को क्या करते हैं मिदपोंट को मिला देते हैं A, B का midpoint क्या हो जाएगा यहाँ पर ठीक है, इसका नाम देजी तरे D B, C का midpoint क्या हो जाएगा और AC का midpoint F ठीक है नाम देजिए तो हम लोग को बोलड़ा है इस triangle का area और इस triangle का ठीक है triangle DEF का और triangle ABC का हम लोग क्या find करना है ratio find करना है ठीक है तो चलिए हम लोग सबसे पहले इस point को निकाना पड़ेगा हम लोग को midpoint निकाना पड़ेगा let ABC is a triangle ठीक है हम लोग का क्या है triangle whose vertices are vertices are कितना कितना है A हम लोग कितना है 0,1 फिर B कितना है हम लोग का 2,1 and C कितना दिया हम लोग को 0,3 ठीक है स्ट्रेंट और हम लोग का अब देखिया आगे क्या है अब क्या हम लोग का D, E and F क्या हम लोग का are midpoint है ठीक है are midpoint of किसका midpoint है are midpoint of A, B और फिर B, C and किसका A, C ठीक है अब देखिया हम लोग कैसे निकालेंगे यह coordinate हम लोग का सबसे पहले मतलब कि D का coordinate, E का coordinate, F का coordinate निकाला पड़े तब जाके क्या होगा इसका area निकलेगा ठीक है यह वाला का तो हम लोग कोडिनेट कैसे निकालेंगे ठीक है चलिए देखते है coordinate ठीक है coordinate of किसका D कैसे निकालेंगे midpoint formula से हम लोग जानते क्या होता है X1 प्लस X2 divided by 2 फिर, Y1 प्लस Y2 divided by 2 ठीक है तो हम लोग का X1 कितना हो जाएगा यह दोनों में देख रहें ना कोडिनेट ए अब इन दोनों को देखें exposed क्या होगा घं का 0 plus X2 चाहँ जाहएगा टू डिवाड़ड़ बाइड वैक है को माधवन कितना होजा हम लोग वाइवन हो जाएगा माइनस वन और वाइटे के दना हो जाहएगा 10 Hij तो यहां पर यहां पर कितना हो जागा उपर में 0 by 2 ठीक है आप देखे क्या करेंगे दिख कांसिल हो जागा टू बन जाए तू डू बन जा तू यानि कि कितना कोडिनेट वन कोमा यह हो गया जीरो ठीक है वन कोमा जीरो आ गया अब इसी परकार से हम लोगे इसके हम लोगे का कोडिनेट ओफ डी ठीक है अब एका निकाल रहे है ठीक है एक अभी वेसी निकालेंगे फॉर्म लोडल के एकस वन प्लस एकस टू डिवाड़ेड़ बाई टू ठीक है अब देखे एकस वन कितना दी एकस वन हम लोगे टू है प्लस एकस टू कितना है जीरो डि जाएगा, 4 by 2, ठीक है, cancel हो जाएगा, 2 1 जा 2, 2 1 जा 2, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, ठीक है, cancel हो जाएगा, तो क्या आगया, 1,2 आगया, ठीक है, सुन कितना आगया, हम लोग का coordinate E कितना आगया, हम लोग का क्या आगया, coordinate, coordinate of E के आगया, 1,2 ठीक है, अब देखे हम लोग किसका coordinate निका लेंगे, इसका ना, F का coordinate ठीक है, अब निकालेंगे, coordinate of F, ठीक है, कैसे निकलेगा, formula डाल देंगे, X1 पलस X2 डिवाइड़ बाइड़ तू, कॉमा Y1 पलस Y2 डिवाइड़ बाइड़ तू, ठीक है, X1 हम लोग का कितना दी, X1 हम लोग का 0, पलस X2 कितना दी है, 0 डिवाइड़ बाइड बाइड़ तू, ठी डिए तो दधितना धाइगा तू चितना तू टू फिश्व ze क्या लोग गए कि अब हम लोग का आगने जिरो कोमा ही तू जाएbu यहाँ पर और लिख देते हैं ट क्डी का कोडिर्णिंट हम लोग का आगने बच्याएँ 1,1 ठीक है हम लोग का ऐ का कोडिनीट क Арक है यहां पे चलिए सबसे पहले आपके रिम एक ताकि आपको ज़्याद समझदे में असानी हो इस ट्राइंगल का बात करें दी, ई, f ठीक है, d का coordinate है 1,0, e का coordinate कितना है 1,2, f का coordinate कितना है 0,1 ठीक है, तो हम लोग का x1 कितना होझाँजाएगा 1, x2 कितना होझाँएगा 1, x2 1 होझाँए, x3 कितना हुण जायगा जीरो ठीक है अब देखे है वाइ-वन कितना हुण है हम लोग copyright हम लोग का दू और इथी कितना हुगा विद्ध एड़ हों ठीक है फिर y2-y3 ठीक है उसके लिए x2 ठीक है फिर y3-y1 फिर क्या होता है हम लोग का प्लस x3 के बाद y1-y2 ठीक है यही हम लोग क्या होता है फॉर्मुला होता है अब चलिए हम लोग क्या करने है आगे बढ़ेंगे ठीक है आप value put कर देंगे हम लोग y3 कितना दिया है 1 ठीक है प्लस x2 कितना दिया है 1 और y3 कितना दिया है 1 और y1 कितना दिया हम लोगा y1 दिया है 0 ठीक है प्लस x3 कितना दिया हम लोगा 0 y1 कितना दिया हम लोगा 0 0-2 कितना दिया है 2 ठीक है चलिए आप हम लोग बढ़ते हांगे क्या हो जाएगा 1-2 ठीक है 1 2 में से 1-1 आजाएगा 1-1 ठीक है 1-0 मानस करें तो 1 बजेगा प्लस यहां पर क्या हो जाएगा 0 ठीक है और यह मैनस एक धर जाएगा 1-2 ठीक है अब यहां पर स्टु सोग्याँ थे किह वनवार तू क्या रजाएगा 1 को से क्रिकरत करेंगा 1 1 1 यहां पर यह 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 जीरो ठीक है यहांपर यहां पी रहर घाए शूचरण ہوज किया अभर च digns हाय वर यह खालेकर ओं एक जाएगा क northeast केंसल हो जाएगा 2 1 0 2 2 1 0 2 यानि कि हम लोग का कितना आ गया 1 ठीक है student cancel हो गये दोनों कितना हम लोग का unit हो गया 1 square unit आ ठीक है ठीक है student अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं आप हम लोग बड़ा वला triangle का निकाने किसका A B C का यहाँ पर बना देता हम आप लिए अणितने में असलियों ठीक है A B और C ठीक है अब देखिये A हम लोग को कितना दिया है 0, minus 1 B कितना दिया है 2, 1 ठीक है C कितना दिया है 0, 3 ठीक है 2 2, 1 ठीक है student अब फिर से हम लोग क्या करें है देखिये हम लोगका x1 कितना हो जाएगा strength x1 हो जाएगा 0 x2 कितना हो जाएगा 2 और x3 कितना हो जाएगा हम लोग का 0 ठीक है अब देखे y1 कितना हो जाएगा y1 हो जाएगा हम लोग का minus 1 y2 कितना हो जाएगा 1 और y3 कितना हो जाएगा 3 ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे A, B, C, ठीक है, अब ते लिए हम लोग देखते हैं, आगे स्ट्रेंट, 1 by 2, ठीक है, फॉर्मुला, X1, Y2 minus Y3, प्लस, फिर क्या हो जाएगा, X2, फिर क्या हो जाएगा, Y3 minus Y1, फिर प्लस, X3, फिर हो जाएगा, Y1 minus Y2, ठीक है, Y2, ठीक है, आप देखें, क्या करेंगे, 1 by 2, X1 कितना दिया, X1 हम लोग कितना है, 0, ठीक है, आप देखें, Y2 कितना दिया, 1, ठीक है, Y2, 1 दिया, ठीक है, आप देखिए student आगी क्या करना है x2 कितना दिया है x2 हम लोग का 2 दिया है y3 कितना दिया है 3 आप देखिए y1 कितना दिया है minus 1 ठीक है तो यह formula का minus हुआ और y1 कितना दिया है minus 1 plus 3 x3 कितना दिया है 0 ठीक है आप यहाँ फिर से देखिए y1 कितना वचाथ है, minus 1 minus ठीके, यह वहला minus और y2 कितना वचाथ है, 1 चले, आब हम लոग आगे बढ़ते हैं, क्या होगा 1 by 2, ठीके, यहां कितना होगा 0 minus, कितना बजाए, minus 2 हो जाएगा ठीके, प्लस ये कितना हो जाएगा 2, ये कितना हो जाएगा ठीक है? माईनस माईनस, पलस हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर क्या अगए अगया, 0-2, ठीक है, स्टुऴें, अब देखे, 1 by 2, 0 को माईनस 2 से मॉल्टिपलाई करेंगे, तो अगया, 0, मलसे, यहाँ पर कितने अगया, 2, 3 में 1 जोड़ेंगे, तो 4, ठीक है, ये भी क्या हो जाएगा 0 अब देखें student क्या हो 1 by 2 ये कितना हो जाएगा 0 तो 8 जाएगा 8 ठीक है कितना हो 1 by 2 into 8 ठीक है cancel हो जाएगा 2 1s are 2, 2 4s are 8 यानि कितना आगिया 4 आगिया हम लोग का इसका area square प्लोग ठीक है square unit ठीक है अब हम लोग को क्या find करना था ratio find करना था ना तो चलिए ratio लिख देते हम लोग area of triangle D area of triangle D E F divided by area of किसका triangle A B C D E F का हम लोग का कितना area 1 आए ना 1 इसका आए ठीक है तो उपर क्या हम से 1 और divided by इसका कितना area of ABC का ABC का यह कितना है 4 ठीक है 4 यानि कि हम लोग का answer क्या आजाएगा 1 ratio 4 ठीक है यही हम लोग का क्या आजाएगा answer ठीक है इतना ratio में आजाएगा इस ट्रेंट वीडियो पसंद तो लाइक कीजिए share कीजिए comment कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैक यही जाएगा